उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे नवरात्री बहुत ही नशदीक है और इसलिए नवरात्री का तैयारिया बहुत जोरुस दोरुस चल रहा है और नवरात्री के पावन असफ़र पर भासाभी भारत बासी उच्सा के सांथ नवरात्री मनाते हैं जो की हर स्टेड में और हमारे चैनल पर कोई भी नए है तो हमारे चैनल को सब्क्राइब जरूर कीजिए इस तालाब में भोले नात का इस्थान बनाया गया है जिसमें सेट्रिंग लगा कर बड़े उचे इस्थान पर सुंदर द्रस्त के साथ यहां इस्थापना की जाएगी बड़े ही उत्सव क सामने का द्रस्त है जो की तालाब के पीछे भोले नात की दर्सन करने के लिए यहां से हम जाएंगे और यहां से जाते हुए सबी कमेटी के सदस महनत करते हैं यह हैं हमारे कर्षन कांच और रसिया जी जो गाउं के बीस के कमेटी से उनका इतना मन इस कमेटी में रहा इसलि हमारे गाउं की बिन्नु मिस्तरी हैं जो अपना काम करते हैं और साम को अपना पार्ट टाइम समय देकर माता जी का सेवा करते हैं और यह हमारा दुर्गाई स्टेड है जिसमें माता जी राजमान होगी और पीछे का तालाब में दिरस्त आप देख सुकी यह नवरातरी के लिए निस्त्वार्त सेवा करते हैं जिसको भी जुरूत है अच्छा डेकोरेट करवाने के लिए वह इन से संपर्क कर सकते हैं अब यह तैयारिया हो रही है और तैयार होने के बाद बहुत ही अच्छा दृस्त बनेगा यहां से हमारा जाने का रास्ता ऐसे ही सेट्रिंग टालाब में भी बड़े ही लाइटिंग का दरस से देखने को मिले गा तो ऐसे हमारे वीडियो में बने रहीएगा और यह हमाड़ मानने वाले जो कि माड़ तो नहीं सकते हैं लेकिन कोशिस कर रहे हों क्यों कि उनका सरीर ऐसा तो नहीं इनका सरीर है भारी भर कम जो महनत करने के लिए बहुत ही उताबले रहते हैं पर हामर्द को उठा नहीं पा रहे हैं सबसे बड़ी समस्य ये है ये जगहा है अनुकपुर्ग ग्राम किलहुरी ग्राम पंचायद के पास फस्ट इस्टेड जो की हर साल बड़े उत्सव में मनाये जाते है अधराम बढ़िया है सही है चल रहा है लाइप वीडियो आपका है हलो दोस्तों मैं इस बार अपने ग्राम के लहुरी पीपर पास की पंडाल में जुड़ा हुआ हूँ जो की पहले मैं दो नंबर वार्ड में तिन वट्टी पारा मेरे को अच्छा जनी लगता है हमारे गाउं का पांच नंबर वार्ड बड़ा ही अच्छा पंडाल है जो की बड़ा ही दूर दूर से लोग देखने आते हैं इस साल हम लोग तलाम में हम लोग इस साल संकर जी का प्रोग्राम रखे हुए हैं और सभी दोस्त लोग मिलके हम इस साल गुथा बना रहे हैं जो की बड़ा ही विसाल गुपा है और इस साल यहां काफी तलाब में फुबारा का काम होगा बहुत ही नजारे के साथ आपको यहां देखने को मिलेगा और लाइटिंग का भी प्रोग्राम जो है हमारे अनीज बर्मा जी करेंगे बहुत ही सांदार पूरी तरस तैयार हो जाएगा इसलिए हम आपको दूसरी वीडियो में पूरा दिखाएंगे लिए थोड़ा सा ब्रेक और मिलते हैं नेस्ट वीडियो पर